अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे cupcakes sprinkles वाले। इसके लिए दो अंडे चाहिए, ये one by four cup oil, पौना कप मैदा, थ्री बाई फोर कप, आधा कप चीनी, एक टीस्पून baking powder, आधी टीस्पून vanilla essence, एक चुटकी डालेंगे नमक और ये Sprinkles. पहले दोनों अंडों को बाउल में तोड़ के डालेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे, हैंड मिक्सर से ही करेंगे। अच्छी तरह इसको मिक्स करते जाएं और इसके अंदर आप चीनी डालें। आपने चीनी को पीस लेना है, अगर तो बारीक बहुत है ठीक है, नहीं तो उसको छान लिया करें अगर वो उसके अंदर मोटी मोटी रहती है ना, क्योंकि जो आपने इस तरह हैंड से करना है उसमें आपने पिसी हुई चीनी डालनी है बारीक। तो मैंने पहले जग में भी आपको बताया, उसके अंदर आप साबुत चीनी डाल दें तो वो उसके अंदर ब्लेंड हो जाती है। बीटर से भी आपको बताए हैं, वो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। ये भी बहुत ही अच्छे बनते हैं इस तरह। ये vanilla essence, ये जो चौथाई कप होता है, one by four cup oil, ये मैदा पौना कप है, थ्री बाई फोर कप। ये मैं पतीले में बेक करूँगी। ये मैंने छः कप केक्स बनाने हैं, मैं इसके इतना लिया है। अगर आप बारह बनाना चाहें, वो जितना मैं पहले केक भी आपको बताए हुए हैं वो डेढ़ कप वाले हैं। डेढ़ कप मैदा और एक कप चीनी, आधा कप ऑयल और अंडे, वो वाले बारह cupcake बन जाते हैं। और ये वाले मैं पतीले में बेक करूँगी, ये छः, ये उसकी हाफ़ क्वांटिटी है। आप इसको अच्छी तरह मिक्स करें, आप देख सकते हैं उसका कलर भी थोड़ा सा लाइट हो गया है। ये मुझे थिक लग रहा है, अगर थिक हो इस तरह तो दो चम्मच आप दूध ऐड कर लें और अच्छी तरह मिक्स करें। आप ये देख सकते हैं इसका कलर भी वो लाइट सा हो गया है। अब इसके अंदर वो दूसरी चीज़ें ऐड करेंगे, Sprinkles थोड़े से थोड़े से इसके अंदर ऐड करेंगे, बाकी ऊपर करेंगे। ये बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं। या आप इस तरह बना के बच्चों को लंच दें। होममेड cupcake या आप बना के अपने बच्चों को खुद दिया करें लंच में। कोई सा भी आप एक चम्मच ले लें, उसकी मदद से आप सारा डालें इक्वल सब में। ये जितना मैंने बैटर बनाया ये छः कप केक्स बनेंगे। ये लाइनर उसके अंदर रख लें, आपने इनको ग्रीस वगैरह नहीं करना, डायरेक्ट लाइनर उसके रखने हैं cupcake वाले सांचे में। और थोड़े से ऊपर Sprinkles डालें। ये मैं पतीले में कर रही हूँ, आप पतीले को देख सकते हैं। ये पहले मैंने प्री हीट होने के लिए रख दिया था, अब इसकी आंच ज़रा स्लो कर दी है।
तो पतीले में भी देख सकते हैं, सिर्फ एक रैक पड़ा है। अगर ये आपके पास ना हो तो वो जो छन्नी होती है ना आटा छानने वाली, अक्सर वो बीच में से वो ख़राब हो जाती है, टूट जाती है, वो रिंग सा होता है, वो आप नीचे रख लें, कुछ भी नीचे एक चीज़ रख लें ताकि वो ऊपर थोड़ी रहे। ये 10 से 12 मिनट में होंगे। तो अगर आप ओवन में करेंगे तो 170 पे करेंगे, वो भी 10 से 12 मिनट में उसमें बेक होंगे। ये आप 10 से 12 मिनट बाद चेक करें, पिक के साथ चेक करें, उसके अंदर डाल के अगर वो साफ़ निकल आए तो वो ठीक है, नहीं तो थोड़ी देर और रख लिया करें। फिर कूलिंग रैक पे रखें, निकालें। या आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं। ये मैं लिंक दे दूंगी, मैंने पहले भी चॉकलेट कप केक्स बनाए हैं, केक भी। मैं आपके लिए बेकिंग को बहुत ही आसान करूंगी ताकि आप बनाएं, बिगनर्स वगैरह घर में बनाएं और बहुत ही अच्छी बेकिंग हो जाती है। और कभी कोई चीज़ ख़राब हो फिर आप ट्राई करते रहें, वो सही भी बन जाती है। होममेड चीज़ का मज़ा ही कुछ और होता है। अगर ख़ुद भी खाएं या किसी को दें, बच्चों को लंच दें। आप ये देख सकते हैं, मैंने आपको काट के दिखाया है और कितना ये स्पंची है, कितना फ्लफ़ी देख सकते हैं। मैंने आपको हर किस्म के सिखाए हैं, बटर मिल्क वाले भी, बटर वाले भी। ओके, अल्लाह हाफिज़।